प्रवाइब दोस्तों वेलकम टू मैं आपका दोस्त अविनब दीपू और आज सुवस्वा मॉर्णिंग में निकले हैं और आज जा रहे हैं बहुत अच्छे राइड पर मतलम एक बात आपको बता दे कि यह मेरा ब्रीम राइड है तो आज जा रहे है अपने एक ड्रीम को पुरा करने प्रींप लेंच वहारे में यहां जाने का प्लान है और यहीं रूट हम जूज की हैं जाने का और अभी फिलाल हम पहुंचने वाले हैं अजिया दोस्तों देख सकते हैं यह यूपी में इंटर्ट कर गया है और अभी जिस रोड पर भाइक खिला रहे हैं यह लखनौ का एक्सप्रेस पे जिए दोस्तों यही है लखनौ एक्सप्रेस पे और मेरे सामने में है टोल प्लाज सब्सक्राइब करते हैं तो फाइनली पहुंच गया है लखनौ और लखनौ पहुंचने में एप्रॉक्स हमको दस से ग्यारे गंटा लग गया यह दोस्तों बता दे आपको किदार ना कि आता टर्टी डिल्टी का डेटू है और अभी फिलाल हम हम लखनौ में तो आपको इस राइंगे हर एक डिटेल आप में शाथ सेयर करेंगे अगर है कि को आइज अगर फाइनली लखनौ टाउन जो है वो ग्रॉस कर चुके हैं और आज देखते हैं कहां तक डिस्टेंस कवर पकाते हैं तो अभी तो फिलाल बरेली के तरफे लखना उसे जब निकले थे सितापूर तक का जो रोट कंडिशन था वो काफी अच्छा था बट सितापूर से बरेली वाला जो रूट है वो पीछे में और यह अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी तो रूट अच्छा नहीं मिला है आगे चलके देखते हैं कैसा रूट है अच्छा बाइक को पाग काहा करना है अच्छा फिलाल यहां लगा दें अच्छा नहीं कहीं जाना नहीं बस समान लगेंच हंड़ आएंगे हम लोग को जाने आने से क्या मतलब वाव देख रहे हैं बाइक का पार्ग हो रहा है इसका पार्किंग इधर है ओ या इसमें हम लोग रहेंगे अभी क्या इसका आज है डेट्री और अर्ली वर्निंग सुबस वा उड़ गये है और अभी जो टाइम हो रहा है वो कि छे बच के तीम मिनिट हो रहा है कि इसका वाइब देख वाइब यह था वह था कम तो इसको रिफिल किया जा रहा है तो तुम टेंशन में काई देख रहा है भाई हम बूल रहे तो किसा मीनलेटर रिफिल का रहा है अधा है जicar को सुब्स का ।भाइब अब्स मैंयाँत बाब्स के एख एंपनी डिफिल कर Actors तो आपके साथ शेयर करते हैं कि आज निकले थे परेली से और अभी फिलाल हम पहुंचने वाले हैं नैनी ताल और कोशिस रहेगा कि आज चाराश ज्यादा कवर कर पाए और हम जो के दानात जाने का प्लान हुआ था ना वो मुरादाबाद होते में जो प्लान था वो कैंसल ह हो गया और अब हम जा रहे हैं नैनी ताल रानी खेत होते हैं रूद्र प्रयाग होते हुए तो देखते हैं कितना डिस्टेंस कवर कर पाते हैं क्योंकि यह रूट अपने लिए नय है कि हम बाइक ट्रिप कभी कहने ने डाल साइट हैं और हिली अरिया है तो नए हैं हम तो संबल के चलना है तो लेट होगा बट सेफली पहुंचेंगे बस वीडियोस में बढ़े रहे हैं आप भी ऐसे ही तो फाइनली पहुंच गया है हम दोग और यहीं को होटल है को है को होटल है वाई यह है कि कि अग्यकी ग्रानी खेट कल राइट पहुंचे थे और यह आज का मेरा डेफूर है और मज़ा आएगा ऑंडा मेरे पास अवेंजर हैं सो हम अवेंजर पर मज़ा ले सकते हैं और आपको बता दे कि आपके पास जो ही बाइक है वो वर्ल्ड का सबसे अच्छा बाइक वह या है जो आपके पास है दो स्लेंडर हो या खैया भूसा उसे मतलम में यह आपके पास वाइक है वही वर्ड का सब से बेस्ट यू यह मेरा मानना है तो आज कोसिस रहेगा रानी खेच से रूद प्रैक तक कवर करने का आप अलएडी देख चुक हैं कि कल रात में लगा रानी सब्सक्राइब करें तो आने वाले टाइम से और नैनिताल रानी खेत होके अगर आते हैं तो सब्सक्राइक से एप्रॉक्स 85 किलोवेटर पहले चोटा सो मार्केट है यहीं पे इनका साइवर कैफे हैं आपको बाहर से दिखा देते हैं तो कभी आईये तो यहां आके इपास ज आगे वीडियो में दिखाते हैं आपको बाहर से आपको इस शॉप दिखा लेते लोकेशन दिखा लेते हैं आपको आइडिया हो जाएगा अच्छा खासा तो देख सकते हैं यह है वो शॉप सागर कंप्यूटर वर्ल्ड और यह है वो लोकेशन तो इस रूट पर किलोमेटर के आसपास है सतर किलोमेटर के आसपास और हम यहां रूम लिए है यह में रोट पर है इसलिए थोड़ा नौइज भी आ रहा होगा तो इसके लिए तो अगर यहां तक वीडियो देखना तो बिना लाइक किये नहीं जाएगा और भाई क्लिक कीजिएगा कच्छा कमेंट बस ऐसा ही आप लोग सपोर्ट करते रहे हैं हमारे किर्हानत जो यात्रा ट्वंटी है उसका है डे-5 वाले है रूद्र प्रयाग से सोन प्रयाग और सोन प्रयाग से गौरिकुन जाने का कोसिस करेंगे क्योंकि हम लोग का जो चारधाम यात्रा का जो इपास बना है वह बाइस तारीका बना है तो आप देख सकते हैं यह वाला पहार को काट के प्रॉपर रोड बनाएगा सोच रहा है इतना महनत से इस रोड को बनाया गय है कि हर साथ इस रोड को बनाना पड़ता होगा तो चिए बाबा के जाननाथ के विए कितना कुछ दिया जा रहा है और हम लोग भी इतना रोड बनने के वजह से ही आज अगर भाइक से हम आ पा रहा है तो पहले के जमाना में लोग कैसे आते हैं हुए इमेजिंग भी नहीं सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलते हैं के लानाथ हर महादेव के नाम लें के यहीं है सोन प्रयाग का बाइक पारकिंग और कार पार्किंग तो यहीं पर लकॉर करना होता तो हम यहीं पर बाइक और कार जो है वह पार्क करने वाले हैं यह जैनुमिन पार्किंग है ऐसा कोई दिक्कत नहीं है अगर आप पाइक पार्क करते हैं तो अभी पहुंच गया है हम लोग कहां गौरी कुंट सोन परियाग से आप अल्रेटी देख चुका है कि गाड़ी बु ले लिए हैं बस लगे जोगे रख लिए हैं पांच बेट का रूम मिल गया है और काफी सस्ता है मतलब पांच बेट का रूम मिल गया है तो यहीं गौरी कुंट में रुक गया है और यहां चे कल सुभा में मतलब पैदल चलना स्टार्ट कर देंगे ट्रेक करना स्टार्ट क कर देंगे कर देंगे कर देंगे कर देंगे में un So the titles अब्रिकंद है अभी हम बाल्रे भूक के लंक Also कर देंगे साल में नाज़गा इसे टयावीन देंगे मनें पानी केवा यहीद डीन कहां है तो आपने देखा यही है गौरी कुंड और इसका जो पुआनी है वह बॉइल होते रहता है काफी गरम है तो इसका जो सेंटिफिक रीजन है वह यह है कि इसके नीचे बहुत जादा सलफार पाया जाता है इसलिए इतना गरम रहता है कि अब दूद्ध रहे है तो इसलिए फेल लें एक जम सील है और तेस्ट वहां वहां थोड़ा मिठापन लगड़ा पानी में याए तो जरू प्राइब किये देखिया आप लोग एक बास की कि पोप साधी इसलेडी पानी तो बहुत किया है तो यहां यहां का अम्रिज की कि अधर् conferrali क्या बता ये जो व्यू है न मी खुश हो गिया आगे से जो हवा आगा हुआ है मंदिर दिखेगा हम लोग को चलते हम लोग ऐसे ही जननत है बाई जननत बैक्डाउंड का जो व्यू है न वो कैमरा में नहीं देख सकते हैं आप कैमरा में व्यू नहीं दिखेगा आपको और आगे आर्टी का त्यारी हो रहा है यह नहीं पाँच गया है कि आदना ट्रैक करके वह क्या फीला हरा है यह तो पता भी नहीं सकते हैं हुआ है वहाँ आपको बता है कि कल रात का आरती जो है कल्साम का आरती रात में कॉन जो कर लिये थे और हम ट्रेक करके फाइनेटि'ा से भागा थाद खच रहे और आज फोनेग मैं है महाँ माँपा चिन करने शबूब Monsieur गया करने और ये तुर जन्द है जरगा और अपना ड्रिंग है भी फूरा हो गया वावा के असिरवात से हधर महादेम जैपवाब के तार्णाथ परसे से असिरवात बनाए रखिए क dramas फर्शाद खरीथ लिया है और बहुत लोग इस कीज सफेकर में करते हैं और और जो जो जानते हैं जो चीज गले वह शर भी करेंगे ऑ आपको दिखाएंगे भी तंब वीडियो पर बने रही गा जो पिसलिए भूल को बहाद संदने का लाद हुआता हुआ एक लाद टो झाल कर साग हुआता हुआता है समाँ नी मन्नत ्या सुक्पवी अप्लग भी आई यह ज़ू नरू किजी यह जो देख रहत हैं यही पत्थर था जो 2013 में इस मंदर को बचाया और इस आपदे में कुछ नहीं बचा था है। कुछ नहीं मतलब नथिंग कुछ नहीं सिवाए मंदिर के रावा बस इस पत्थर जो बचे थे, आप समझ सकते हैं। यह खुद में बावा ही है जो इस मंदर को बचाए है तो बस सोच के उपर डिपेंड करता है तो आए हैं हम भी विश्मांगे है कभी आप लोग आई है तो अपना भी विश्मांगे क्योंकि बावा के दरवार में आया है तो कुछ मांग के जाएगा आप लेख सकते हैं यह वयू यह र crisis इए देख्यश रिखाते हैं प suppression staff है मतलब जहीं में यह जहन है और यह जो कामरा में वीडियोज देक रहताए यह वीडियोज देख्योंगे बस ठीक है वीडियो है बड्च आके यहां फील होता है वह आपको डॉग्र या कोई या कुछ जब आप यहां आईएगा तो आपको फील होगा कि क्या जगह है और मतलब आज अगर धर्ती पर कहीं स्वर्व है वो यहां है और वो आके यहां जब टाइम स्पेंट कीजेगा तो फील होगा कभी बाबा का बुलावा आए तो आप लोग भी आईए हर हर महादेब और यहीं पर वीडियो को करते हैं क्लोज